हेलो दोस्तो मेरा नाम है त्रिमन कोर और आज हम करने वाले हैं डास पार्टी का पार्ट टू जिसमें हम अडवांस कोडिंग करेंगे जो आपको नई विद्धनतु ने सिखायेगा नई वाटे जुनिरे वो हमें कोड ओटो आज है सिखायेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले जी मैंने अपना गूगल क्रॉम ओपन केगा पर मैं लखूँगी कोड ओटो और जी फिर एंटर अब जी ओपन होगे अब मैं डिप्टी से स्क्रॉल करूंगी और फाइंड एको स्क्यूपर ट्लिक करूंगी और हमने सीखने हैं डांस पार्टी के बारे में तो हम मैं इसके उपर क्लिक करूंगी तो पहले हमने स्टार्ट में यहां पर सिखाता स्टार्ट में और अब हम करने वाले कीप ओन डांसिंग स्टार्ट पार्ट तो मैं इसके उपर क्लिक करूंगी और यह हो गया अपन अब यहां पर कीप ओन डांसिंग इसके नीचे क्या बोला है पॉर पार्ट तू यू आर गोईंग तो किरेट यूर ओन पोजेट कि अब हम इस पार्ट तू में हम अपनी मज़ी से एक पोजेट बनाएंगे यहां पर हम कोई पॉजल नहीं करने वाले हैं और यह कुछ पिता रहे हैं आइडेस कि आप इतनी सारे अच्छे भी बना सकते हैं और मैं भी ऐसे कुछ अच्छे अच्छे बनाऊगे अब मैं क्लिक करोंगे कंटीनियू के ऊपर तो यह हो गया अभी मारा ओपन यह बैक एंद पॉर्थ का मतलब है कि यह उन्होंने अपने डांस पार्टे का एक नेम दिया उसका तो इन्होंने आप पर इस्टेक्शन बॉक में क्या बताया गया भी back and forth somewhat also you might want to create a pattern of dance moves you choose this new block lets you do just that the moves you choose above will repeat in sequence forever create an alternating routine for the lead dancer at the front use different numbers to change the rate in which the moves alternate try one or 0.5 to alternate more quickly यहाँ पर अभी यह पर बताया गया कि यह भूनjemने एक यू बहुत दिया रगी इसके बारे में मुझे किसे नहीं पर कर्ण की पहले? ते हमने पर अपना दांसर चूस करना है और यहां पर अपना उनों यहां का चूस करना है ऑ फिर वह बूल का स्टार चूस करना चाहिए और उसके बाद जार तुब संई मिसर कि नास हला स ansch टार बाद टार चूस क्या है यासे वो हर एक बाद उससे करता रहेगा, करता रहेगा. और इसका मतलब होता है ये. तो जो इन्होंने कोडिंग करने हैं, पर लिए बुछ हैं, जापना करने हैं. आभी वो हमेशे टू मीजर के बाद रासाई करता है. अब हम इन्होंने बोला कि अब हम निसमे अडवांस कोडिंग करनी है कि अब इसके और भी कुछ एड़ करना है और भी अच्छा लगे तो मैं जाती हूं पहले इवेंट्स में और लोगी यह वला ब्लॉक तो मैं अब भी चाहती हूं कि जब टू होते हैं तो जो यूनिकोन है वो स्टार और डॉप का स्टेप करना चाहिए लेकिन जी उन्होंने दोनों से कराई ड़क्स और यूनिकोन से कि भर फिर गैंगम का करना चाहिए स्टेप और एक डैब का पहले हमने तू में जदे के बाद यूनिकोन करते थे तू मिज़र तक यह काम के स्टार्ट के बाद ने जbie tap करते थेू और अब जब द्रॉप का स्टप करने ची वह भी 4 मीज़ थे और वह उसे रिपीट करते रहेंगे और अब मैं फिर से इवर्ट में जाऊंगी और अब मैं कराऊंगी जो इन्मों का जी जो डोग है उसका भी मैं यहाँ से चेंज करा दूँगी तो मैं जाओंगी डांसर में और लूँगी जीवलब लोग अब मैं यहां पर कर दूँगी डोग और डोग करेगा अभी यहां पर six measure कर देते हैं वो six measure के बाद बोडी रोल करना चाहिए वो एक बोडी रोल करना चाहिए साथ में और साथ में वह एक करना चाहिए स्टार का स्टैप मैं चाहती हूँ कि Six Miser के बाद जो डॉक्स हैं वह बोडी रोल करने चाहिए Six Miser तक और बाद में स्टार भी स्टार करने चाहिए Six Miser तक और उसे उन्होंने repeat करते जाना है मिज़र क्या होता है Seconds मैं इतना रान कट के चेक करती हूं शाइके के बात बांट आपन अगा है Magic Warm? षा, खेचे बात उसके पांट यह हैं, जो यह लोग है वह भी करने हैं अगर मैं यहां पर जो टू मिजर ओते हैं, अगर Unai हैक侙हारा बासा है 0.5, तो क्या था? फिर वो उतनी जाज़े उसे चेंज करता जाएगा, अब इसे रून करता है तो उसकी स्पीड बजाएगी, तो एक बार इसे मैं रून करके चेक करता है वाउची जाज़े केस कर रहा है अगर मैं आब यहां पर 0.1 क्या था? तो वो तो बहुत फास्ट चेंज करेगा, जलो इतना हम रून करके चेक करते है वाउची जाज़े लग रहा है कि वो सरेन है वाउची जाज़े कितना अच्छा कर रहा है अब मैं चाते हूँ कि जब टैन मीजर होते हैं तो जो यह डोग जो बदाता डांसर था सेंटर में डोग तो वो मैं चाते हूँ कि अभी वहाँ पर जगा कोई ओट असा आना चाहिए तो इसके लिए मैं पहले इसे इंविजिबल करूँगी नहीं पहले मैं इवेंट में जाँगी और आफटर मैं चाते हूँ कि जब टैन मीजर होते हैं 10 सेकेंड के बाद तो पहले हम उसे इंविजिबल कराएंगे नहीं तो उसके उपर ही आज जाएगा जो हमारा डांसर हो उसके पीछे दिखेगा मैं जाँगे प्रॉपर्प्रट्टीस में और लोगो ऑल वाद वीजिबल उसके वे चाथ ने हम जाएगा और यह ब्लोक लेंगे कि उसकी जगह हमारे पास एक टैट है वो मारे पास एक न्यू डांसर आ जाएगा और वो भी होना चाहिए बोटम में क्योंकि यहाँ पर भी और नहीं पेले डो को बोटन भी रखा था अब हम इतना रण करके चेक करते हैं इसने चेश कर दिया करके तेट किया था रखात्या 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 अब शेट वाव वाव अब हम्बोटम चाहता दू। प्योज जा खिर वाव पर गझा नहीं अड़ आँड़ चाहता रहे हैं और अगली नेक्स्ट वीडियो में हम सिखेंगे कि हम इवेंट को कैसे यूज़ करते हैं और उसमें हम अपने कीबोड के अलफाबेट को भी यूज़ करेंगे और आपने इस पीच ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करनी हैं फिर मैं आपको और भी बताऊंगे कि हम उसमें और भी क्या क्या कर सकते हैं तो बाई मिलिंक गमारे नेक्स्ट वीडियो में और मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना और मेरे टैनल को सब्सक्राइब करना बाई मिलिंक गमारे नेक्स्ट वीडियो में